ये गलती इतने बच्चे करते हैं कि आप सोच नहीं सकते, बहुत बच्चे।
प्लीज सर प्लीज सर मत।
और इसको ये गलती क्या है एक्चुअल में देखो, जैसे आपके एग्जाम में ग्राफ बनाने को आएगा, कोई भी डायग्राम बनाने को आएगा, जैसे कि यहाँ मैंने बोला कि आईवी कैरेक्टरिस्टिक ग्राफ बनाओ, और जो अभी मैं नया बैच लॉन्च कर रहा हूँ जिसका नाम रखा है बेड़ा पार, उसमें मैं सारे ग्राफ भी प्रैक्टिस करवाऊंगा आपको अलग से। तो इस बच्चे ने ग्राफ बनाया पेंसिल से, जो कि अच्छी बात है, आपको एग्जाम में पेंसिल से ही ग्राफ बनाना, ग्राफ डायग्राम सब पेंसिल से बनाने। लेकिन इसमें क्या गड़बड़ है सोचिए आप। एक तो इनकी राइटिंग देखो, नीचे कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या लिख रखा है इन्होंने। ये सीबीआई लग रहा है, क्या लिख रखा है कुछ पता नहीं चल रहा है। आप भी देखो, आपकी समझ में नहीं आ रहा होगा कुछ भी। दूसरा, ये जो ग्राफ बनाया ना, इतनी पेंसिल जो एच बी नंबर होते हैं इनके, H B one two three, drawing वाले बच्चों को पता होगा। तो मैं आपको एक सजेशन देता हूँ कि आप एग्जाम से पहले एक अच्छी सी पेंसिल लेके जाना, दुकानदार से कह देना हमें डार्क पेंसिल दे दो, तो आप डायग्राम को डार्क बनाना ताकि टीचर को देखने में अच्छा लगे और टीचर आपको नंबर दे। अब आप सोचिए, ये तो ग्राफ दिख भी नहीं रहा है कि क्या है, ग्राफ सही बनाया है बट दिख नहीं रहा है कुछ भी। So please use dark pencil. और जो एक कहावत है पुराने लोगों की कि खाने पीने में और पढ़ाई की चीज़ों में कभी भी कंजूसी नहीं करनी चाहिए। तो इंडियन पेरेंट्स कैसे होते हैं, अपने आप भूखे रहेंगे, कपड़े बेकार पहन लेंगे, लेकिन अपने बच्चों को अच्छे कपड़े दिलवाते हैं, अच्छे से अच्छा स्कूल चूज करते हैं उनके लिए अपनी हैसियत के हिसाब से, और उनको खाना भी बहुत अच्छा खिलाते हैं। माँ भूखी रहेगी, बच्चे को दूध पिलाएगी। पापा ख-, भूखे रहेंगे, बच्चे को पनीर खिलाएंगे, अच्छे अच्छे खाने खिलाएंगे। ये माँ बाप इंडियन होते हैं और बाहर विदेशों में ऐसा नहीं है। तो आपको भी इस बात का ध्यान रखना है कि आपके पेरेंट्स इतना कुछ कर रहे हैं आपके लिए, तो आप भी थोड़ा सा। तो ये डायग्राम अच्छा बनाया आपने, बट आपकी राइटिंग बिल्कुल समझ में नहीं आ रही, इसलिए शायद टीचर ने आपके मार्क्स भी काट लेंगे। पीयूष आप कह रहे थे
हाँ सर।
राइटिंग इतनी गंदी कैसे हो गई आपकी, पहले तो सही थी। अच्छा, अपना जंक्शन वर्ड देखो, जंक्शन क्या लिख रखा आपने, एक मिनट, नहीं नहीं जल्दी तो ठीक है, ये जंक्शन वर्ड देखो जरा बच्चों, देखो, इज इट जंक्शन?
सर थोड़ा जल्दी जल्दी में लिखा था मैंने, सॉरी सर.
इससे पता चलता है कि आप बहुत परेशान हो, बहुत ज्यादा। मतलब मैं थोड़ा कैलीग्राफी भी जानता हूँ, आपकी राइटिंग से मुझे पता चल रहा है कि आप बहुत ही स्ट्रेस में हो। Is it true?
Yes sir, I am in bit stress.
क्यों आप स्ट्रेस में? एग्जाम की वजह से
हाँ सर, पूरा रीजन बता दूँ?
या वैलेंटाइन डे की वजह से आज स्ट्रेस में आप?
नहीं नहीं सर, सर वो ना मेरे को सैट वगैरह देना है ना, तो अच्छे परसेंटेज नहीं आए तो,
सुनो सुनो, सैट तो आप दे देना, लेकिन पहले बोर्ड को तो अच्छे नंबर से पास करो ना भाई।
तो परसेंटेज अच्छे नहीं आए तो पापा नहीं भेजेंगे बाहर।
नहीं, पापा ये ठीक है कि पापा के हाथ में सब कुछ है, बट आप डर डर के पढ़ोगे तो अच्छी तरह नहीं पढ़ पाओगे।
Yes sir.
कोई भी काम बिना डरे करना है, अपना बेस्ट आप दीजिए, इसके बाद आप भगवान पे छोड़ दीजिए सब कुछ, क्या होने वाला है, ठीक है। अच्छा, ये जो आपने फॉरवर्ड बायस के आगे वर्ड लिखा, ये क्या लिखा आपने?
Yes sir, yes sir.
सीबीआई?
सर फॉरवर्ड बायस क्या नहीं सर वो ए इन सब ब्रैकेट है सर। सॉरी
कहाँ ब्रैकेट है? कौन सा ब्रैकेट है? बंद कहाँ हुआ है?
सर वो बंद हो गया ना ए के बाद बंद ही हो गया।
हैं, हैं, हैं। थोड़ा
वो राइटिंग गड़बड़ है सर।
राइटिंग है ही नहीं है तो आपने कोई श्रीलंका पता नहीं तमिलनाडु कहाँ की राइटिंग लिख दी है? इंग्लिश तो नहीं है।
<laughs> सर इसे यूट्यूब में मत डालना सर प्लीज।
अरे ये फॉरवर्ड बायस के बाद बी को ब्रैकेट में कर रखा है इसने।
अच्छा बी ब्रैकेट में, ओ माय गॉड, ये उत्कर्ष ने बात
हाँ।
इसे यूट्यूब में मत डालना सर प्लीज।
पकड़ी है। क्या बात है, क्या बात। नहीं नहीं, इसमें कोई शर्म की, सुनो, आप कभी भी सोचो कि ये वीडियो डल जाएगी तो आपको इंसल्ट, ऐसा कुछ नहीं है। ये तो एक राइटिंग है आपकी जो है, इससे और बच्चों को कितना फायदा होगा सोचिए आप,
हाँ सर।
है ना। चलिए
हाँ।
तो भाई ये तो हमने चेक कर लिया। किसी और बच्चे ने भेजा है मुझे होमवर्क?
सर कुछ लिख दो ना सर गुड बैड वगैरह मोटिवेशन आ जाता।
इस पे लिखूं कुछ? चलो लिख देता हूँ मैं, आप कह रहे हो तो
Thank you sir.
ठीक है। इससे बड़ा कोई वर्ड नहीं होता टीचर के लिए। आशीर्वाद दे दिया आपको।